आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ सुपर क्रिस्पी, ज़बरदस्त टेस्टी और एकदम इजी ऐसी बढ़िया two in one recipe. Two in one इसीलिए क्योंकि इसमें आपको कचौरियों का भी स्वाद मिलेगा और पूरी का भी। एकदम इजी, बढ़िया और परफेक्ट रेसिपी है। ये masala poori आपको एकदम कचौरियों का स्वाद देगी और आप कचौरियाँ भूल ही जाएंगे, इतनी टेस्टी है। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक बर्तन लिया है जिसमें आप आटा लगाते हैं वो लीजिए। फिर इसमें डाल रही हूँ मैं दो कप गेहूं का आटा। ये नॉर्मल जिसमें हम रोटियाँ बनाते हैं वही गेहूं का आटा है। ये मैंने दो कटोरियाँ लिया है, इसे ना हमें छान कर लेना है। फिर इसमें डाल रही हूँ मैं आधी कटोरी सूजी। ये बारीक वाली सूजी है, अगर मोटी वाली सूजी हो ना तो आप उसे एक बार मिक्सी में चलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसमें डाल रही हूँ आधा कप बेसन। इन सभी चीज़ों से ना एकदम बढ़िया कचौरी जैसी हमारी ये पूरी है वो बनेगी। अब डाल देते हैं इसके अंदर कुछ मसाले। आप ना घर की कोई भी कप या कटोरी सेट कीजिए और उसी से सारे मेजरमेंट कीजिए जिससे आपको आसानी हो। यहाँ पर मैंने डाला है एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच भुना जीरा पाउडर। फिर इसमें डाल देना है एक छोटी चम्मच नमक या फिर स्वाद के अकॉर्डिंग नमक। नमक ना इसमें एकदम बढ़िया डालिए क्योंकि इसी से ना टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। फिर इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच रेड चिली पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर बढ़िया कलर के लिए। फिर इसमें जाएगा गरम मसाला आधी छोटी चम्मच। फिर इसमें जाएगी आधी छोटी चम्मच साबुत वाला ज़ीरा। फिर इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा अजवाइन, उसे ना हाथों से क्रश कर कर डाल देंगे, इससे फ्लेवर भी बढ़िया आएगा और इजी टू डाइजेस्ट हो जाएगा। फिर यहाँ पर मैं डाल रही हूँ बहुत सारा फ्रेश हरा धनिया। इसे मैंने फाइन चॉप कर लिया। इसे ना बारीक चॉप कर कर डालिए क्योंकि पूरियाँ बेलने में ना फिर परेशानी नहीं होगी। फिर इसके अंदर हमें डाल देना है, यहाँ पर ना मैंने सफ़ेद तिल लिए हैं दो छोटे चम्मच। इससे ना एकदम क्रिस्पी बढ़िया ऐसे दांतों के नीचे आएंगे ना ये तिल, तो उसका टेस्ट और बढ़िया लगेगा। फिर यहाँ पर मैं डाल रही हूँ, यहाँ पर ना दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने मिक्सी में चलाकर उसका पेस्ट बना लिया है। आप चाहे तो इसे फाइन चॉप कर कर भी डाल सकते हैं, लेकिन पूरियाँ बेलने में फिर परेशानी आएगी, इसलिए मिक्सी में चलाकर इस्तेमाल कीजिए। फिर ये हमारी जो पूड़ियाँ है एकदम बढ़िया देखिए, इसलिए मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच रेड चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डालिए क्योंकि हमने पहले ही रेड चिली पाउडर डाला है तो वो आप ज़्यादा क्वांटिटी में डाल दीजिए। फिर इसके अंदर जाएगा दो चम्मच ऑयल और इन सभी चीज़ों को हम एकदम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे ताकि सभी चीज़ें एकदम बढ़िया से आटे के अंदर मिक्स हो जाए और जो हमने सभी मसाले डाले हैं वो भी बढ़िया से आटे में मिक्स हो जाएंगे और ऑयल भी। एकदम मस्ट ट्राई रेसिपी है, एक बार तो ट्राई करना बनता है, एकदम ज़बरदस्त है, सुपर टेस्टी है और इसमें आपको हंड्रेड परसेंट कचौरी का टेस्ट आएगा। तो मैंने सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लिया है। अब ना इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सख्त आटा रेडी कर लेंगे।
पूरियों के लिए ना हमेशा सख्त आटा ही गूंदना है ताकि जो पुरिया है वो एकदम बढ़िया बने और तेल को सोख ना करे। तो इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक सख्त डो हम रेडी कर लेंगे। पुरिया तेल ना सोख करे उसके लिए भी मैं आगे आप लोग के साथ टिप्स शेयर करूँगी और एकदम फूली फूली पुरिया कैसे बनाते हैं वो भी बताऊँगी। तो यहाँ पर ना मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इस तरीके तरीके का सख्त आटा रेडी कर लिया है। अब इसे ना हम ढककर 10 मिनट साइड में रख देंगे। इससे क्या होगा, सूजी भी पानी को सोख कर लेंगी और आटा भी रेस्ट कर लेंगे। तो 10 मिनट बाद इसे चेक कर लेते हैं। इसे रख के 10 मिनट हो गए हैं। तो आटा अभी आपको हल्का सा और सख्त लगेगा क्योंकि सूजी ने जो है पानी ऑब्जर्व कर लिया है। अब इसके ऊपर दो से तीन ड्रॉप ऑयल डाल देंगे और इसे हाथों से मसल कर और थोड़ा चिकना कर लेंगे। तो इसी तरीके का सख्त आटा हमें पूरियों के लिए चाहिए, क्योंकि हम इसे बेलते हुए सूखे आटे का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। उससे क्या होगा, तेल भी ख़राब होगा और पूरियों का टेस्ट भी। इसीलिए हमें आटा गूंदते हुए ही सख्त आटा गूंदना है, जिससे हमें सूखे आटे की बाद में ज़रूरत ना पड़े। तो इसे ना मैं चिकना कर कर दो भाग में डिवाइड कर लूँगी, ताकि हमें इसकी जो छोटी छोटी लोइयाँ है वो बनाने में आसानी हो। तो इसका एक पोर्शन लेंगे, उसे हाथों से थोड़ा सा चिकना कर लेंगे और दूसरा जो है ना वो ढक कर रख देंगे, क्योंकि वो सूख जाएगा तो फिर पूरियाँ बेलने में तकलीफ़ होगी। यहाँ पर ना मैंने बेलन को और चकले को घी से हल्का सा ग्रीस कर लिया है और जो हमने आधा पार्ट लिया था उसे इस तरीके से हम हाथों की हेल्प से बेल लेंगे और इसकी ना इस तरीके की छोटी छोटी हाथों से बॉल जैसा कट कर लेंगे। इससे ना पूरियाँ एक जैसी बनेगी और जल्दी जल्दी भी बनेगी। अगर ये प्रिपरेशन हम पहले ही कर कर रखें ना तो जल्दी पूरियाँ बन जाती है और एक जैसे भी। तो इस तरीके से हाथों से छोटे छोटे इसके टुकड़े बना लेंगे और फिर ना दोनों हथेलियों को इस तरीके से आटे को रब करते हुए हम इसका एक पेड़ा बना लेंगे। इसके ना साइड में क्रैक्स नहीं होने चाहिए, एकदम स्मूथ इस तरीके के हम इसके पेड़े बना लेंगे, जिससे पूरियाँ जल्दी जल्दी हम बेल सके। तो सभी के मैंने यहाँ पर इस तरीके से पेड़े बना लिए हैं। इसके ऊपर ना हम हल्का सा ऑयल लगा लेंगे ताकि ये सूखे नहीं। तो सभी को हम हल्का सा ऑयल लगा लेंगे। और अब ना यहाँ पर मैं आपको पूरियाँ बेल कर बताती हूँ। एकदम ईजी है। इसे ना बेलते हुए आप चाहे तो थोड़ा सा ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी तरीके से सभी साइड से बढ़िया से हम बेल लेंगे। कहीं पर मोटा या पतला ऐसा बिल्कुल भी नहीं रखना है। सभी साइड से इक्वली हमें इस तरीके से बेल लेना है। यह ना थोड़ी सी मीडियम थिकनेस की रखनी है, ना ज़्यादा पतली और ना ज़्यादा मोटी। तो सेम इसी तरीके से मैं आपको और बेल कर दिखाती हूँ। जो हमने आटा लगाया था ना एकदम सख्त था, इसलिए ना इसे और ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत है, ना ही सूखे आटे की। तो इसी तरीके से सेम सभी साइड से बढ़िया से हम बेल लेंगे। तो यहाँ पर ना मैंने दो पूरियाँ बना ली और सभी को इसी तरीके से बेल कर हम रेडी कर लेंगे। तो यहाँ ना मैंने गैस के ऊपर ऑयल को गर्म होने के लिए रखा है। पूरियाँ फ्राई करते हुए एक बात का हमें ध्यान रखना है कि पूरियाँ जो है ना वो एकदम गर्म ऑयल में हमें फ्राई करनी है, तभी जो है ना वो तेल को सोख नहीं करेगी और एकदम क्रिस्पी रहेगी। तो इसमें ना एक पोर्शन डालकर देखेंगे, अगर वो तुरंत ऊपर आता है मतलब ऑयल परफेक्टली गर्म है। अब इसके अंदर हम पूरियाँ डाल देंगे और इसे ना हल्का सा ऊपर आते इस तरीके से स्पैचुला से नीचे प्रेस कर लेंगे। तो ये लीजिए, है ना, फूली फूली एकदम बढ़िया परफेक्ट हमारी पूरी। और ये तेल को 100 परसेंट सोक नहीं करेगी क्योंकि हमने इसे इतने गर्म ऑयल में फ्राई किया है ना, तो इसे ऑयल को सोक करने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिलेगा। तो इसी तरीके से ना हम इसे अभी गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और इसे बढ़िया से दोनों साइड से सिकने देंगे। फिर से इसे ऑयल को हम गर्म कर लेंगे और गर्म ऑयल में इस तरीके से पूड़ी डाल देंगे। ऊपर आते ही ऐसे स्पैचुला से इसे प्रेस कर लेंगे या फिर ऊपर थोड़ा थोड़ा ऑयल डाल देंगे तो ये बढ़िया आसानी से फूल जाएगी और दोनों साइड से हल्की सी क्रिस्पी होने पर इसे हम निकाल लेंगे। तो लग रही ना एकदम कचौरियाँ जैसी। और मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरी पूरी पूरियाँ जो है फ्राई करने तक वो एकदम फूली फूली ही रहेगी, यानी सॉफ्ट या फिर जैसे होती है ना एकदम फूल जाती है और फिर नीचे बैठ जाती है, वैसी नहीं होगी। मैं आपको पूरी पूरियाँ होने के बाद भी दिखाती हूँ। तो इसी तरीके से ना मैंने ये जो पूरियाँ बेल कर रखी थी वो सभी को फ्राई कर लिया। तो ये देखिए जो हमने पहले फ्राई कर कर रखी थी पूरी, वो भी एकदम फूली फूली परफेक्ट और बढ़िया है। तो सभी पूरियों को मैंने फ्राई कर लिया है, इसे अब हम एक डिश में निकाल लेंगे। तो ये देखिए सभी पूरियाँ अभी तक एकदम फूली फूली बढ़िया, एकदम कचौरियों जैसी फूली फूली टेस्टी और लंबे समय तक ऐसी ही बनी रहेगी। तो इस तरीके से आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं ना आपको पास से कचौरियाँ दिखाती हूँ, एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट भी है। तो ये देखिए इसमें जो हमने मसाले डाले हैं ना वो भी इसके ऊपर एकदम बढ़िया से नज़र आते हैं और एकदम फूली जैसे कचौरियाँ है ना बिल्कुल वैसे ही हमारी ये पूड़ियाँ है। और इसने ऑयल को भी बिल्कुल भी सोक नहीं किया है। मैं आपको इसे तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए एकदम सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी और जो मसाले हैं ना वो भी आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया से। और इसका टेस्ट ना एकदम बढ़िया है, चाय के साथ इसका मज़ा डबल हो जाएगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.